नमस्कार दोस्तों, QuriousBox और QuriousWealth में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में मैं सिप्ला का एनालिसिस करके आपको दिखाने वाला हूं। सिप्ला से रिलेटेड मेरे Telegram channel पे और Whatsapp पे बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं कि सिप्ला ने बहुत ही अच्छी रैली दिखाई है, कंसोलिडेट हो रहा है, अब यहाँ से क्या ये और भी ज़्यादा अच्छी रैली दिखा सकता है या नहीं, उसके बारे में मैं इस वीडियो में एनालिसिस करके आपको बताऊंगा कि आपको करंट लेवल पे बाय कर लेना चाहिए या कुछ समय और इंतज़ार करना चाहिए। डिटेल एनालिसिस करने से पहले मैं आपको इसका रिजल्ट के बारे में थोड़ा जानकारी दूंगा जो रिसेंटली अनाउंस किया गया था। तो जैसा कि आप ये देखेंगे कि सिप्ला ने अपना रिजल्ट 15 मई को डिक्लेयर किया था। मोटा-मोटी हेडलाइंस अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि Q4 में इनको प्रॉफिट हुआ था जो कि लगभग 1% से ग्रो हुआ है। लेकिन हम अगर डिटेल में इसको देखने जाएंगे तो आप देखेंगे कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 33% का रिडक्शन आया है इसमें। वहीं अगर मैं बात करूं जो मेजर प्रॉफिट इनको हुआ है इस इतने करोड़ का, वो बेसिकली इनकी एक जेनरिक दवाई थी जो कि इन्होंने यूएस मार्केट में लॉन्च की थी, उसकी वजह से इनको वो बेनिफिट मिला था। अदरवाइज अगर आप देखेंगे 0.6% का डिक्लाइन हमको देखने के मिला है जो कि रेवेन्यू इनको ऑपरेशंस की तरफ से आता था उसमें कंपेयर टू लास्ट ईयर। वहीं नॉर्थ अमेरिका की मार्केट से इनका रेवेन्यू लगभग 25% तक गिर चुका है, 1% इनका यूरोपियन मार्केट से गिरा है। हालांकि इंडियन मार्केट में इन्होंने लगभग 12% ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इंक्रीमेंट ज़रूर दिखाया है, लेकिन बाकी जो बाहर की मार्केट थी वहाँ से इनका जो भी रेवेन्यू है उसमें हमको डिक्रीज़ होता हुआ नज़र आया है। अगर हम फुल ईयर की बात करेंगे तो वो भी देख सकते हैं आप, जो पूरा प्रॉफिट है वो 1% के इंक्रीज़ हुआ है। लेकिन क्योंकि अगर कंपनी को ग्रो करना है तो इनको बाकी सारी चीज़ें और बाकी सभी मार्केट से भी बिजनेस किस तरीके से आ रहा है वो चीज़ देखनी होती है। चलिए अब मैं आपको चार्ट के ऊपर ले जाके दिखाऊंगा। उससे पहले अगर आपने ध्यान दिया होगा कि वीडियो में मैंने QuriousBox के साथ साथ QuriousWealth का भी नाम लिया था। वो इसलिए लिया था क्योंकि मैंने एक नया QuriousWealth नाम से एक चैनल बनाया है जिसमें मैं ज़्यादातर वीडियोस ट्रेनिंग से रिलेटेड अपलोड करता हूँ। बेसिक लेवल की स्टॉक मार्केट की जो भी ट्रेनिंग की ज़रूरत लगती है उसके सारे ही वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं। आप मेरे इस चैनल के ऊपर आके ये वीडियोस से लर्निंग कर सकते हैं और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आज मैं कुछ और वीडियो अपलोड करूंगा जिसमें इस सप्ताह में जो स्टॉक अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं उसके बारे में मैं जानकारी दूंगा, तो आप ये चैनल के ऊपर भी विजिट कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे Whatsapp पे इस नंबर के ऊपर आप मैसेज कर सकते हैं या टेलीग्राम में इस लिंक के यूज़ करके मुझे मैसेज कर सकते हैं। चलिए अगर मैं अब आपको सिप्ला का चार्ट दिखाऊं तो बेसिकली मैं आपको शुरुआत करूंगा सबसे पहले वीकली चार्ट के हिसाब से, ताकि आपको काफ़ी मोटा मोटी लंबा टाइम फ्रेम नज़र आए। तो इसमें आप देखेंगे कि एक अच्छा ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस हमको दिखाई दे रहा है, जहां से हर बार सिप्ला ने बाउंस और एक तरीके से रिवर्सल किया है। बाउंस बैक में बोलने वाला था क्योंकि अप साइड की तरफ से गिर रहा था, इसलिए सिंपल टर्मिनोलॉजी में बोलूँ तो यहाँ से हर बार रिवर्सल हुआ है। ये दो पॉइंट को ज्वाइन करके हमारा तीसरा पॉइंट आया है और यहीं के आसपास अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे पांच कैंडल हमको नज़र आ रही है, यानी कि लगभग पाँच वीक या फिर डेढ़ महीने से लगभग सिप्ला जो है इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर नहीं जा पा रहा है, यानी कि यही एक ऐसा लेवल है जो इसके लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। अगर मैं वॉल्यूम्स के हिसाब से भी बात करूं तो आप देखेंगे जब से स्टॉक ने अपना लो बनाया था लगभग साढ़े तीन सौ के आसपास का, वहाँ से कंसिस्टेंटली स्टॉक ऊपर गिरा था गया था और उसी समय में इसमें वॉल्यूम्स भी हमको अच्छी खासी नज़र आई थी। आरएसआई अगर मैं वीकली चार्ट पे देखूंगा तो वो भी लगभग 63 65 के आसपास है, यानी कि ओवर बॉट जोन में आ चुका है। यहाँ से गिरावट होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा नज़र आ रही है। हालांकि कुछ लोग बोल सकते हैं ये अच्छा खासा फ्लैग का पैटर्न बन रहा है और इसी वजह से मुझे मैसेजेस भी आ रहे हैं, क्या हम इसको ऐड कर सकते हैं। दोस्तों एक बात और बताना चाहूँगा, मेरा एक टेलीग्राम का चैनल भी है जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप मेरा वो चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। मैं वहाँ पे अपना स्टॉक का सजेशंस या फिर जो भी मेरा चार्ट एनालिसिस रहता है वो चार्ट वहाँ पे शेयर करता हूँ। वो चैनल मेरा फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो उस सवाल का जवाब यही रहेगा कि जो लोग थोड़ा रिस्क ले सकते हैं वो इस स्टॉक को करंट लेवल पे ही ऐड करें, फ्लैग का ब्रेकआउट होने का इंतज़ार ना करें, क्योंकि फ्लैग का ब्रेकआउट यहाँ से लगभग 50 से 55 या 60 रुपए के ऊपर जाकर के मिलेगा, तो आप ये चीज़ मिस कर सकते हैं। ये तीसरा टाइम है जब ये अपने रेजिस्टेंस को टच कर रहा है और अगर इस समय ब्रेकआउट होना होगा तो आपके लिए करंट जो लेवल है वहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो जो है वो बहुत ही अच्छा निकल के आता है। आप करंट लेवल पे 560 से 570 के बीच में इसको ऐड कर सकते हैं, लेकिन ब्लाइंडली ऐड मत कीजिए क्योंकि अभी फ्राइडे को रिजल्ट आया है, तो आप इंतज़ार कीजिए कि मंडे के दिन में ये स्टॉक किस तरीके से बिहेव करता है। अगर स्टॉक नीचे गिरता है और वहाँ से बाउंस दिखाना शुरू करता है उसी समय पे आप 560 और 570 के आसपास बाइंग कीजिए। अदरवाइज इस स्टॉक के ऊपर करंटली वेट एंड वॉच का सिचुएशन अभी भी बना हुआ है, लेकिन अगर बाउंस होता हुआ नजर आएगा तो आप 560 के आसपास बाय कर सकते हैं। इसके अंदर stop loss जो है आप लगभग 530 से 520 का लगा करके होल्ड करेंगे, यानी कि आपका लगभग 30 से 40 रुपए का stop loss निकल के आता है।
अपसाइड लेवल जो हमको देखेंगे, हम जैसा देख सकते हैं इसी रेंज में घूम रहा है, तो आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं लगभग पाँच छः सौ तीस के आसपास, यानी कि आपको लगभग यहाँ से अगेन फिफ्टी टू सिक्सटी रुपीज़ का गेन मिल जाएगा। और अगर ये ब्रेकआउट सक्सेसफुल होता है, अपना मल्टी ईयर Resistance या फिर multi year resistance support line को ये ब्रेक करता है, तो यहाँ से आपको और भी बहुत अच्छी रैली देखने को मिल सकती है, जो कि लगभग इसको 800 से 900 रुपए के लेवल पे भी लेके जा सकती है। लेकिन उसके लिए आपको 6 से 7 महीने या 1 साल तक का भी इंतज़ार करना पड़ सकता है। करंट लेवल्स पे आपको अगर रिस्क नहीं लेना है या तो आप इस Stock को अवॉइड कर दीजिए, क्योंकि आरएसआई ओवरबॉट जोन पे है। पिछली 5 कैंडल हमको बुलिश इंडिकेशन नहीं दे रही हैं, इसलिए इसको अवॉइड करना ज़्यादा बेटर रहेगा। जो लोग रिस्क ले सकते हैं सिर्फ उनके लिए ही ये डिसीज़न अच्छा रहेगा कि आप 560, 570 के आसपास बाय कीजिए, 30 टू 40 रुपीज़ का stop loss लगा करके। अदरवाइज़ इस Stock को अगर आपने अवॉइड किया तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। एज अ डिस्क्लोजर आपको बताना चाहूँगा, जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने इस वीडियो में दी है वो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए दी है। मैं किसी को भी बाय या सेल का रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आई हो तो आप एक बार अपनी तरफ से स्टडी कीजिए या फिर अपने किसी भी ट्रस्टेड स्टॉक ब्रोकर से या financial adviser से एक बार डिस्कशन करने के बाद ही इस Stock में अपना निवेश करें।